Q3 में कहा गया In-N-A-P और हमें बहुत सरे पार्ट दे हुए है, इसमें पहले पार्ट में यह कहा गया है कि given A A मतलब पहला term किसी AP का 5 है, D common difference 3 है A-N लाश्ट वाला term या Nth term इस वाली AP का 50 है Find N and Sn, तो हमें N find करना number of terms और जितने भी हमारे N आई नहीं है, number of terms उतने terms का में sum find करना है तो देखे, अगर हमें A given होता, D given होता, A given होता तो हम N find कर सकते है, Nth term वाले formula से, A N equal to A plus N minus 1 into D तो सबसे पहले formula ही यह use करें, A N equal to A plus N minus 1 into D देखे, A हमारा कितना हो गया 5? यहां लिग दिया N तो में find करना है, ऐसी रहना है, minus का 1, D की जगे कितना put करा 3, N की जगे कितना put कर दिया 50 ठीक है, N find हो जाएगा easily, यह 5 हमारे फ्लस का तर लेफ्ट में आके किस को जाएगा minus का इधर बचा N minus 1 into 3, यह हो जाएगा हमारा 45 equal to N minus 1 into 3 यह 3 इधर multiply में N minus 1 के साथ में left में आके किस को जाएगा, divide में इधर N minus 1 बचा, 3 से cancel होगा 15 बार 15 equal to N minus 1, यह minus का बनता, left में आके किस को जाएगा, plus का equal to N, तो N की value कितने आ गई, 16 आ गई, तो N तो हमने find कर दिया, कि 16 होगा इसमें number of terms कितने है हमारे, 16 है, अब हमें 16 terms का sum find करना है तो SN का formula हता है, N by 2, 2A plus N minus 1 into D, ठीके जी, A पता है, D पता है, N पता चल गया, ठीके जी, SN का formula लगाते है SN equal to N by 2, 2A plus N minus 1 into D, N की जाएगा 16, upon में 2, 2A, A की जगा आ गया 5, plus N की जगा फिर दुबर 16 minus 1, D की जगा हमनें पूट कर जया तरी तो यह हो जाएगा, S 16 equal to 2, 8 जा 16, तो 8 ऐसी राट 2 के multiply 5 से करे 10, प्लस 15 minus 1, 16 minus 1 कितना क्या 15, 15 3 जा 45 8 multiply 55 और S 16 हो जाएगा, 55 के multiply कर देश से तो यह हो जाएगा, 85 is a 40, 85 is a 40, 44 तो 16 टम्स का सम इस अली AP का 440 हो जाएगा जाएगा टील जाएगा